आप देख रहे हैं Sports Fact, मैं हूं ऋतिक और भारत और वेस्ट इंडीज की सीरीज पर खतरा मंडराया है क्योंकि बीच में जो फंसा फंस गया है World Cup 2023 का schedule उसकी वजह से। मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि जो World Cup क्वालिफायर चल रहे हैं अभी World Cup 2023 के, उसमें वेस्ट इंडीज़ की जो टीम है वो अच्छा कर रही है, अच्छा करके दिखा रही है उस पूरे क्वालिफायर्स में और उम्मीद है कि 9 जुलाई को फाइनल भी खेल लेगी वेस्ट इंडीज़ की टीम। और भारतीय टीम का जो वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ टेस्ट मैचेस होने हैं शुरू, यानी कि जो दौरा करेगी भारतीय टीम वेस्ट इंडीज़ का, पहले दो टेस्ट मैचेस खेलेगी, एक 12 जुलाई को टेस्ट मैच है, दूसरा टेस्ट मैच है यहाँ पर 20 जुलाई को। तो 12 जुलाई को जो पहला टेस्ट मैच है और साथ में जो वेस्ट इंडीज़ का World Cup क्वालिफायर का जो सफ़र खत्म होगा, यानी कि अगर फाइनल में पहुंची तो उम्मीदें तो पूरी जताई जा रही है जिस हिसाब से वेस्ट इंडीज़ cricket खेल रही है क्वालिफायर्स में World Cup के, अच्छा खेल रही है और उम्मीद है कि फाइनल में पहुंच जाएगी। तो यही उम्मीद है कि 9 जुलाई को यहाँ पर जो है फाइनल खत्म होगा World Cup क्वालिफायर्स का और उसके बाद बचेंगे ही कितने दिन, 12 जुलाई को यहाँ पर जो है पहला टेस्ट मुकाबला शुरू हो जाएगा। तो अब यहाँ पर बहुत अहम खिलाड़ी खेल रहे हैं वहाँ पर वेस्ट इंडीज़ cricket टीम के World Cup क्वालिफायर्स में। चार ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको लाना ही पड़ेगा यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ को अपने टेस्ट स्क्वाड में भारत के खिलाफ, अगर टीम को एक सॉलिड यहाँ पर टक्कर देनी है भारतीय टीम को, नहीं तो उसके अलावा उनके बिना तो यहाँ पर मुझे लगता है कि कमज़ोर हो जाएगी और भी ज़्यादा फीकी पड़ जाएगी भारत के सामने वेस्ट इंडीज़ टीम। अब चार खिलाड़ी कौन है? चार खिलाड़ी की अगर बात करें जो World Cup क्वालिफायर्स में खेल रहे हैं, जिनका प्रदर्शन भी काफ़ी अच्छा रहा है, वो चार खिलाड़ी हैं Jason Holder, Kyle Mayers, Alzarri Joseph और रोस्टन चेज। ये चार खिलाड़ी हैं जिनकी वजह से यहाँ पर जो है World Cup क्वालिफायर्स में अच्छा कर रही है वैसे तो टीम, लेकिन इनकी यहाँ पर डिमांड बढ़ जाएगी अपनी जो भारत के खिलाफ यहाँ पर जो उनको सीरीज खेलनी है, पहला टेस्ट मुकाबला खेलना है, यहाँ पर उनको आना ही पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर जो है दिक्कतों की बात यह है कि 9 जुलाई से 12 जुलाई तक बहुत कम दिन है बीच में और एकदम से यहाँ पर schedule चेंज होगा। आप खेल तो रहे हैं एक लॉन्गर फॉर्मेट, लेकिन उसके बाद आपको और भी ज़्यादा एक्स्ट्रा ओवर्स में टिकना पड़ सकता है क्योंकि टेस्ट cricket में आपको उतरना पड़ेगा। तो यहाँ पर एक कड़े डिसीजंस लेने पड़ेंगे वेस्ट इंडीज़ cricket बोर्ड को कि जो 9 जुलाई को हो सकता है कि वेस्ट इंडीज़ अगर मान लीजिए क्वालिफाई कर जाती है फाइनल्स के लिए, क्योंकि अच्छा cricket खेल रही है थ्रू आउट दी क्वालिफायर्स, अगर कर जाती है, अगर फाइनल जो है खेलते हैं वेस्ट इंडीज़ की टीम, तो उम्मीद ये जताई जा रही कि जो चार players हैं, Roston Chase, Alzarri Joseph, Kyle Mayers और जेसन होल्डर, ये चार players हो सकता है कि World Cup 2023 का क्वालिफायर्स ना खेलें और वो भारत के खिलाफ टेस्ट सीरीज में हिस्सा लें। ये बड़ी अपडेट थी और इसी वजह से मैंने कहा कि World Cup schedule बीच में फंस गया है इसी की वजह से, क्योंकि 9 जुलाई को यहाँ पर जो है क्वालिफायर्स का फाइनल रहेगा, अगर वेस्ट इंडीज़ वहाँ उस फाइनल में क्वालिफाई कर जाती है तो। और कहीं ना कहीं यहाँ पर भारत और वेस्ट इंडीज़ की टेस्ट सीरीज़ भी यहाँ पर 12 जुलाई से यहाँ पर शुरू होगी। तो दिक्कतों की बात है, इसी वजह से यहाँ पर थोड़ा सा फंसा फंसा सा schedule लग रहा है। आपकी क्या राय है इस बारे में, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि जो वेस्ट इंडीज़ टीम है उनका जो यहाँ पर क्वालिफायर्स चल रहा है उसमें से ये चार अहम प्लेयर वो क्वालिफायर सिचुएशन छोड़ के भारत के खिलाफ खेलें सीरीज़ और टीम को पूरी तरीके से सपोर्ट करें डब्ल्यूटीसी साइकिल में, आप उसके बारे में अपनी राय ज़रूर बताएं कि ये सही है या नहीं। और फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही।